दोस्तों, अगर आपके फेसबुक पर भी restricted monetisation की प्रॉब्लम आ रही है, आपके फेसबुक पर मोनेटाइजेशन डिसेबल हो चुकी है और in stream you can't earn money from your video, अगर आप अपने फेसबुक वीडियो से एक भी पैसा नहीं कमा पा रहे हैं तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे restricted monetisation की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो को कंप्लीट देखना, तभी आप समझ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे FeatureTech यूट्यूब चैनल में। गाइस, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, जैसे आप यहाँ सामने देख सकते हैं, सामने यहाँ पर मैंने फेसबुक पेज को ओपन करके रखा है। उसके बाद जैसे मैं थ्री डॉट के ऊपर जाता हूँ, उसके बाद प्रोफेशनल डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा प्रोफेशनल डैशबोर्ड है उसका परफॉर्मेंस आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद गाइस यहाँ पर मोनेटाइजेशन का ऑप्शन है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरे कितने टूल मोनेटाइज हुए थे, स्टार मोनेटाइज था, इन स्ट्रीम एड मोनेटाइज था, सब्सक्रिप्शन, ठीक है। अब जैसे मैं इन स्ट्रीम एड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं ये प्रॉब्लम आ रही है earning restricted, ठीक है। उसके बाद मैं गो टू पॉलिसी इशू के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे restricted monetisation और नीचे यहाँ पर आ रहा है in stream ad you can't earn money from your video, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम आ रही है restricted monetisation. अगर आपके फेसबुक पेज पर भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप समझ लेना कि आपके फेसबुक पर मोनेटाइजेशन डिसेबल हो चुकी है और आप अपने फेसबुक पर वीडियो से एक भी पैसा नहीं कमा पाएंगे जब तक आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर लेते। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगी? अब गाइज यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंटेंट वायलेशन, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने मिनट का वीडियो है, कितने सेकंड का वीडियो है। तो यहाँ पर देख सकते हैं चौदह सेकंड का ओनली रील वीडियो है, ठीक है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आई है मुझे। तो यहाँ से मैं बैक आता हूँ। सबसे पहले तो गाइज आपने इन सभी वीडियो को डिलीट करना है जिन पर भी कंटेंट वायलेशन की प्रॉब्लम आई है, ठीक है, क्योंकि उनकी वजह से ही आपका जो फेसबुक पेज है वो मोनेटाइज नहीं हो पा रहा है। अगर मोनेटाइज हो जाता है, अगर आप दोबारा से किसी दूसरे का कंटेंट अपलोड करते हैं या कुछ म्यूजिक अपलोड कर लेते हैं तो ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इसको आप डिलीट कैसे करेंगे, क्योंकि आप यहाँ से तो आप डिलीट कर नहीं पाएंगे, ठीक। अगर आप इशू के ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी डिलीट करने का ऑप्शन नहीं है। तो सबसे पहले तो आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइज आपने सबसे पहले नीचे जाना है। तो यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा हेल्प सपोर्ट, ठीक है। आपने इसके ऊपर सबसे पहले इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है सपोर्ट इनबॉक्स, ठीक है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर your alert के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी वायलेशन नहीं है, जबकि वहाँ पर वायलेशन हुआ है। उसके बाद यहाँ पर मैं बैक आता हूँ।
बैक आने के बाद तो गाइस सबसे पहले तो आपने उन सभी वीडियो को डिलीट करना है जिन पे भी कंटेंट वायलेशन प्रॉब्लम आ रही है। तो सबसे पहले मैं उस वीडियो को डिलीट कर लेता हूँ। मैं प्रोफाइल पर जाता हूँ, रील पे आ चुका हूँ मैं। यहाँ पर देख सकते हैं सामने ही ये वीडियो है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इसको मैं यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इस वीडियो को मैंने डिलीट कर दिया है। डिलीट करने के बाद अब मैं दोबारा से यहाँ पर आता हूँ और प्रोफेशनल डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं दोबारा से मोनेटाइजेशन के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद गाइस इन स्ट्रीम ऐड के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर गो टू पॉलिसी इशू के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं कि अभी यहाँ पर ये प्रॉब्लम हट चुकी है, ठीक है। restricted monetisation problem अभी भी यहाँ पर आ रही है और ये प्रॉब्लम आपकी ज़्यादातर 90 दिनों तक रहती है, ठीक है। 90 दिन तक ये प्रॉब्लम रहेगी, उसके बाद अपने आप सॉल्व हो जाएगी अगर आपका यूनिक कंटेंट होगा, यानी कि अगर आपका खुद का कंटेंट होगा तो, ठीक है। आप यहाँ पर बैक आना है। बैक आने के बाद सबसे पहले नीचे आना है और यहाँ पर सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद पेज सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा पेज स्टेटस, ठीक है। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है पेज इज रिकमेंडेबल, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा है रिकमेंडेशन, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। अगर आप फेसबुक से ही कोई वीडियो डाउनलोड करते हैं और उसको ही फेसबुक पर डाल देते हैं तभी आपकी फेसबुक पर प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या होना चाहिए आपकी वीडियो में, यहाँ पर सब कुछ दिया है, ठीक है। आप इसको ध्यान से पढ़ लेना एक बार। और अगर आपके फेसबुक पेज की मोनेटाइजेशन डिसेबल हो चुकी है तो आपको जितने भी आपने दूसरे के कंटेंट अपलोड किए थे उन सभी को डिलीट करना है और 90 दिन के अंदर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपकी restricted monetisation की जो प्रॉब्लम आ रही है आपको बार-बार, ये भी सॉल्व हो जाएगी। तो इसी तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। featuretech यूट्यूब चैनल पर नए गए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।